तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक अपडेट देने जा रहा हूँ जो कि रिलेटेड है Samsung Galaxy A52s 5G से। उसमें आपको Android 12 का अपडेट देखने को मिल गया। तो ये रहा हम लोग का Android 12 का अपडेट, जिसमें कि आपको one UI 4 का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो देख लेते हैं सबसे पहले इस अपडेट का साइज कितना है। तो इस अपडेट का साइज आपको 2278.43 MB देखने को मिल जाता है। अप्रोक्स ये आपको 2.3 GB का अपडेट देखने को मिल जाता है और इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो इसे देख सकते हैं जब आप इसे अपडेट करेंगे। तो मैं आपको इस वीडियो में दिखलाऊंगा कि कौन-कौन से नए फीचर्स इस वीडियो में आए हैं। तो इस वीडियो को आप फुल देखिए ताकि आपको सारे फीचर्स पता चल पाए। तो चलिए हम लोग कर लेते हैं इस अपडेट को डाउनलोड और इंस्टॉल। उसके बाद देखेंगे कौन-कौन से नए फीचर्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, मैं यहाँ पे one UI 4 का अपडेट इंस्टॉल कर लिया हूँ और यहाँ पे आप लोग को Android 12 देखने को मिल जाता है। तो ये रहा हम लोग का Android 12। तो कुछ इस तरह का आपको Android 12 का स्टेटिक देखने को मिल जाता है। तो चलिए मैं दिखलाता हूँ इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले फीचर्स तो मैं आपको दिखला दूँ। यहाँ पे जैसे ही मैं आता हूँ प्राइवेसी में, तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे परमिशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे सारे परमिशन के बारे में दिखला देता है कि कौन सा ऐप किस समय में, कौन सा ऐप कौन कौन से परमिशन लिया और किस समय में परमिशन लिया। One U I four plus Android 12 में आपको बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं परमिशन यूजर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं माइक्रोफोन एक्सेस। तो आप इसे ऑन करते हैं, जैसे आप इसे अगर ऑन कर देते हैं तो अगर आपका कोई भी ऐप माइक्रोफोन या फिर कैमरा का एक्सेस लेगा तो आपको ऊपर में ग्रीन आइकन शो होगा। तो चलिए मैं आपको ये करके दिखलाता हूँ। जैसे मैं इस कैमरा पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे ऊपर में कैमरा का आइकन ग्रीन ग्रीन देखने को मिल जाता है। तो ये बहुत ही बड़ा मेजर अपडेट है सिक्योरिटी में। और यहाँ पे आपको कैमरा में कुछ चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। आपको कुछ ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते, बस थोड़े बहुत चेंजेस हैं। अगर आप सैमसंग के 3.1 UI को यूज़ कर रहे होंगे तो आपको इसमें कोई भी ज़्यादा अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, आपको लगेगा कि ये सेम टू सेम है। अब मैं आपको यहाँ पे कुछ अपडेट दिखलाता हूँ। जैसे कि आप लोग पहले यहाँ पे कोई भी ऐप को मूव करते थे तो आपको वन बाय वन करना पड़ता था। अब लेकिन अब यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको इस पे सिंपली लॉन्ग प्रेस पे क्लिक किए रहना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पे आप सब ऐप को सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद एक साथ इसे मूव कर सकते हैं कुछ इस तरह से।
तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और आपको मैं एक और बता दूं, अगर आप किसी भी ऐप पे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो उसका आपको शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा ऊपर में ही बहुत ही आसानी से। जैसे कि मैं कैमरा पे लॉन्ग प्रेस किया तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, वीडियोस, फोटो, मैं यहाँ से इसे एक्सेस कर सकता हूँ। और मैं आपको दिखला हूँ वो सिलेक्ट ऑप्शन, तो आपको ये ऐप वाले पैनल में भी वो ऑप्शन देखने को मिल जाता है कुछ इस तरह से। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आपको मैं एक क्लॉक में फीचर्स दिखलाता हूँ। जैसे भी आप कोई भी टाइमर यूज़ करते हैं तो मैं इसे स्टार्ट कर दूंगा और मैं ऐसे हटा दूंगा इसे, तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक पॉपअप आ जाता है टाइमर का। तो यहाँ पे एक ये भी अपडेट आया है। इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन आए हैं, बहुत ही छोटे-छोटे ऑप्शन है जो, जो कि आप जब यूज़ करेंगे डेली लाइफ में तो आपको पता चलेगा कि ये अपडेट आया है, ये अपडेट आया है। तो वो बताना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा, लेकिन मैं आपको कुछ-कुछ जो कि मेजर अपडेट है वो आपको मैं दिखला दे रहा हूँ। तो सबसे पहला ऑप्शन तो यहाँ पे देखने को मिलता है मटेरियल यूआई का, तो वो क्या है तो देख लीजिए। जैसे मैं इसका वॉलपेपर चेंज करूँगा आपको यहाँ पे कलर पैलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मैं यहाँ पे आऊँगा अपने वॉलपेपर में और यहाँ पे कोई भी वॉलपेपर मैं सिलेक्ट करता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं ये वाला वॉलपेपर सेलेक्ट किया, इसे होम स्क्रीन पे, और यहाँ पे मैं इसे सेट एज होम स्क्रीन पे क्लिक करता हूँ। कलर पैलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कलर पैलेट है, मैं इस पर अगर सिलेक्ट कर दूँ और यहाँ पे मैं अप्लाई टू ऐप आइकॉन पे भी क्लिक कर दूँ इसे, और यहाँ पे सेट एज कलर पैलेट पे क्लिक कर देता हूँ, तो ये देखिएगा क्या होने वाला है। तो देख सकते हैं यहाँ पे सारे के सारे ऐप आइकॉन भी उस कलर पैलेट के अकॉर्डिंग चेंज हो गए। मैं अगर नोटिफिकेशन में आऊँगा तो नोटिफिकेशन में जितने भी फीचर्स थे उस कलर के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज हो जाते हैं। तो ये सबसे बड़ा अपडेट आपको इस वन यूआई में देखने को मिल जाता है। दूसरा अपडेट ये है कि अगर आपका फ़ोन ये लॉक है, अगर आप चाहेंगे तो लॉक स्क्रीन से भी यहाँ पे आप अपने साउंड को रिकॉर्ड कर सकते हैं, कुछ इस तरह से देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट देना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि फिंगरप्रिंट आपको नहीं देना पड़ेगा, आपको अपने लॉक को अनलॉक करना पड़ेगा। और चेंजेस की बात करें तो इसमें आपको कुछ कुछ विजेट्स में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे विजेट्स का लुक चेंज हो गया, जैसे कि हर एक ऐप का ऑप्शन बना दिया गया, उसके अंदर जितने भी विजेट्स आते हैं वो यहाँ पे आपको शो हो जाते हैं। तो इस तरह का कुछ लुक्स में चेंजेस देखने को मिल जाता है। और आपको इसमें डार्क मोड में कुछ अपडेट देखने को मिलता है। अगर आप जैसे ही डार्क मोड पर क्लिक करते हैं तो ये तो डार्क होगा ही, लेकिन उसके साथ साथ आपके आइकॉन को भी डार्क कर देगा। पहले ये फीचर्स देखने को नहीं मिलता था, आपका आइकॉन ब्राइट रहता था, लेकिन अब ये आइकॉन को भी डार्क कर देता है, डिम कर देता है। तो ये एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और आपको यहाँ पे एक एक्स्ट्रा डिम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे मैं इसे ऑन करता हूँ तो देख सकते हैं इसे और भी ज़्यादा डिम कर दिया जाता है, यानी कि आपके लाइट को बहुत ही ज़्यादा डिम कर दिया जाता है। जैसे कि रात में अगर आप फोन चलाते हैं एकदम लो लाइट पे, तब भी आपको वहाँ पे लाइट लगता है कि बहुत ज़्यादा है, तो आप इस ऑप्शन का यूज़ करके उसे और भी डिम कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर्स है जो कि आपके आई के लिए कंफर्टेबल रहेगा। तो ये थे कुछ डिस्प्ले रिलेटेड फीचर्स। और इसमें आपको कुछ मल्टीटास्किंग इंप्रूवमेंट देखने को मिल गए हैं। और इसके सैमसंग के कीबोर्ड में भी बहुत सारे अपडेट देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको न्यू न्यू इमोजी देखने को मिल जाता है, गिफ ऑप्शन, स्टिकर, ये तो पहले से भी था लेकिन और भी ज्यादा इंप्रूव इसे किया गया है। और इसमें आपको गैलरी में जाके एडिटिंग का ऑप्शन भी देखने को मिल गया, जिसमें कुछ कुछ इन्हेंसमेंट की गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ कुछ नए नए फीचर्स ऐड किए गए हैं। तो ये आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको चार्जिंग के एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं, न्यू चार्जिंग एनिमेशन, तो मैं आपको ये करके दिखला दूंगा।
और आपको इसमें एक नया फीचर्स देखने को मिलता है पिक्चर इन पिक्चर मोड का। और आपको इसमें बिक्सबी में कुछ कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है शो न्यू नोटिफिकेशन। इसे आप अगर इनेबल कर लेंगे तो आपका जो भी न्यू नोटिफिकेशन रहेगा आपको वो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे शो करेगा। तो ये एक और अपडेट आपको इसमें नया देखने को मिलता है। और आपको यहाँ पे एक फ्लैश नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि आप में कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपको फ्लैश करेगा। तो अगर आप चाहे तो इसे भी ऑन कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं उस टाइप का फीचर्स रखना। और आपको कॉन्टैक्ट में कुछ कुछ इमोजी सेव करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ओवरऑल बात करें तो इसमें कुछ ड्रास्टिक चेंज नहीं आया है। अगर आप one U I three point one use करते थे तो आपको कुछ कुछ हद तक चेंज लगेगा, थोड़ा बहुत चेंजेस लगेगा, माइन्यूट सा चेंज लगेगा। उसमें आपको कुछ कुछ नए नए एनिमेशन में थोड़ा चेंज लगेगा, आपको इसमें थोड़ा हल्का सा सॉफ्ट सा फील होगा यहाँ पे आप इसे यूज करिएगा तो। और इसमें आपको कुछ भी ड्रास्टिक चेंज नहीं इसके लुक वाइज में देखने को मिलता है एक्सेप्ट मटेरियल यूआई के। तो रही बात कि इसमें अपडेट क्या आया, तो इसमें अपडेट आया इसके सिक्योरिटी और प्राइवेसी में। इसके सिक्योरिटी और प्राइवेसी में बहुत ही ज़्यादा अपडेट आया है। अगर आप इसके अपडेट को डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप सिंपली अपने टिप्स में आ जाएंगे। टिप्स में आने के बाद आपको यहाँ पे सारे अपडेट को डिटेल में बताया गया, जैसे कि सेटिंग में क्या क्या अपडेट आया है तो आप यहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सब कुछ अपडेट में देखने को मिल जाता है। तो उसी तरह आपको ऐप्स एंड फीचर्स में क्या क्या अपडेट आए हैं वो देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे यहाँ पे टोटल आपको टेन तरीके से यहाँ पे बताया गया है कि कौन कौन से अपडेट आ गए हैं और यहाँ पे आपको डिवाइस कनेक्शन में कौन कौन से अपडेट आए हैं तो वो यहाँ पे आपको बता दिया जाता है। और रही बात यहाँ पे आपको एक्सपर्ट टिप्स भी देखने को मिलता है। बहुत ही अच्छे अच्छे टिप्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आपको अपने फ़ोन के बारे में सारी बातें यहाँ पे मिल जाएगी कि इस अपडेट में आपको क्या आया है। जैसे कि आपको यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्स न्यू करके यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आके आप अपने अपडेट को बहुत ही अच्छे तरीके से जान सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक भी बता दिया जिससे कि आप जान सके कि आपके फोन में कौन कौन से नए अपडेट आए हैं। तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक कर दे और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thanks for watching this video.